तो वहीं आपको बता दें कि भारत के सबसे बड़े आध्यात्मिक और बौद्धिक नेता स्वामी विवेकानंद की पुण्यतिथि आज है। भारतीय योग और वेदांत दर्शन को पश्चिम से अवगत कराने में स्वामी विवेकानंद का अतुलनीय योगदान है। इसी बीच उन्होंने अपने उस असाधारण भाषण के लिए भी उन्हें जाना जाता है, जो उन्होंने अठारह में अमेरिका के शिकागो में वर्ल्ड पार्लियामेंट ऑफ रिलीजन में दिए थे। इस भाषण में विवेकानंद ने अमेरिकियों को भाइयों और बहनों कहकर संबोधित किया था। इस संबोधन से पूरा पश्चिम जगत अचंभित हो गया था, क्योंकि इससे पहले किसी धार्मिक नेता ने अन्य धर्मों के लोगों को भाई बहन कहकर संबोधित नहीं किया था। बता दें कि 19वीं सदी में विवेकानंद ने हिंदुत्व को वैश्विक प्लेटफॉर्म पर पहुंचाया था और अंतर धार्मिक समाज सदस्यता की भावना को प्रोत्साहित भी किया गया था। उनकी शिक्षा ने पश्चिमी दुनिया में समानता के सह अस्तित्व को प्रदर्शित किया था, जबकि विवेकानंद का जन्म एक बंगाली परिवार में 12 जनवरी अठारह को नरेंद्र नाथ दत्त के रूप में हुआ था। उनके पिता विश्वनाथ दत्त कलकत्ता हाईकोर्ट में न्यायाधीश थे, जबकि माता भुवनेश्वरी देवी गृहिणी थी। बचपन से ही विवेकानंद को आध्यात्म में रुचि थी और देवी देवताओं के सामने वो अक्सर ध्यान लगाया करते थे। और परिषदीय विद्यालयों में कार्यरत शिक्षकों के आपसी सहमति से स्थानांतरण के मामले में नियम बदलने पर इलाहाबाद हाईकोर्ट ने प्रदेश सरकार से जानकारी मांगी है। इसे लेकर दाखिल की गई याचिकाओं में कहा गया है कि पारस्परिक स्थानांतरण की सूची जारी होने से ठीक दो दिन पहले राज्य सरकार ने इसके नियम बदलते हुए तीन वर्ष की सेवा अनिवार्यता को समाप्त कर दिया है। इससे याचिकागण को नए नियम का लाभ नहीं मिल पाया है और इसे लेकर सुमेर शर्मा और 18 अन्य लोगों ने हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की है। याचिका पर न्यायमूर्ति मंजूरानी चौहान ने सुनवाई की और याचीगण को अधिवक्ता सीमंत सिंह का कहना था कि याचिकागण ने सहमति के आधार पर अंतरजनपदीय तबादले के लिए आवेदन किया था। इस प्रकार के तबादले के लिए पुरुषों के लिए एक जिले में तीन वर्ष की सेवा अनिवार्य है, जबकि महिलाओं के लिए एक वर्ष की सेवा होनी चाहिए। याचिकागण ने आपसी सहमति के आधार पर ऑनलाइन आवेदन किया था और स्थानांतरण सूची 18 फरवरी 2021 को जारी हुई थी और इससे दो दिन पहले ही 16 फरवरी को नया शासनादेश लाया गया, जिसमें सहमति के आधार पर स्थानांतरण के लिए तीन वर्ष सेवा की बाध्यता समाप्त कर दी गई है। बता दें, याचिकागण का कहना था कि स्थानांतरण सूची जारी होने के दो दिन पूर्व नियम बदलने से उनको इसका लाभ नहीं मिल सका है। या तो स्थानांतरण सूची रद्द की जाए या याचीगण को बदले नियम का लाभ दिया जाए।
कोर्ट ने इस मामले में 5 जुलाई सोमवार को जानकारी उपलब्ध कराने के निर्देश दिए हैं।